वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों 780 पेजेस के पीडीएफ को हम लोग कवर अप कर रहे हैं, जो कि study for civil services ने इसको तैयार करवाया है, specially for UPPCS, RO, BEO इन सारे एग्जाम्स के लिए। आपको बहुत अच्छे से एक चीज़ क्लियर होगी, मुझे लगता है कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो पीसीएस की, आरओ की, so study for civil services से बेहतर रिजल्ट कोई देता नहीं है और इनसे अच्छा कंटेंट किसी का है नहीं, ठीक है। सो यहाँ पर मैं आपको ये 780 पेजेस का पीडीएफ कवर अप करवा रहा हूँ। अगर आप लोग चाहो इस पीडीएफ को परचेज करना तो इसके लिए सिंपली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पर नंबर्स दिए हुए हैं, आप कॉल करके बात करके और कितना फीस देना है, कैसे आप इसको परचेस कर सकते हो, ये सारी बातें पता कर सकते हैं, ठीक है। बहरहाल फ्री ऑफ कॉस्ट इस पीडीएफ को कवर अप करने के लिए मेरे साथ बने रहिए और यहाँ पर वीडियो को देखते रहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है, यहाँ पर हम शुरू करते हैं किससे, मेलानेशिया से। अभी लास्ट जो हमारा वीडियो था उसमें हमने ऑस्ट्रेलिया के बारे में हम देखना शुरू करे थे, तब उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और मेलानेशिया के बारे में बात करें तो ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, पहली चीज़ ये तो न्यू गिनी आइलैंड से लेके और टोंगा आइलैंड तक ये पूरा एरिया विस्तृत है, जिसको मेलानेशिया के नाम से जाना जाता है। अब कौन-कौन से कंट्रीज़ के अंदर है, तो फिजी यहाँ पर आता है, Vanuatu, Solomon Island, Papua New Guinea, अब ये सारे इसके अंदर हैं। इसके साथ में आपका न्यू कैलेडोनिया के कुछ पार्ट इसके अंदर है, इंडोनेशिया का कुछ पार्ट इसके अंदर शामिल है। तो ये है आपका मेलानेशिया, ठीक है, जिसके बारे में एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री की, दैट इज़ फिजी। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में रहती है, कुछ ना कुछ ऐसा इवेंट होता रहता है जो करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और ज्योग्राफी, जब हम वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात करते हैं तो स्पेशली एक चीज़ आपको याद रखनी है कि वो सारी प्लेसेस जो लाइमलाइट में रहते हैं वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। चलो फिजी की बात करते हैं। तो एक टाइम ये था कि अंग्रेज जो थे वो फिजी पर भी अपना अधिकार जमाए हुए थे और 1874 में फिजी कॉलोनी की उन्होंने स्थापना करी थी अंग्रेजों ने, और 19वीं शताब्दी के अंत में अंग्रेजों ने गन्ने के खेतों में काम करने के लिए भारत से यहाँ पर जो गिरमिटिया मजदूर थे उनका आयात किया था। तो यहाँ पर क्यों भेजे गए थे भारतीय मजदूर? क्योंकि गन्ने के खेतों में उनको काम करवाना था और यहाँ पर जो है उसको गिरमिटिया मजदूर के नाम से हम जानते हैं।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
ठीक है, अंग्रेजों ने 1970 में 1970 में फिजी को स्वतंत्रता प्रदान करी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि 1970 1970 में जाकर इसको आज़ादी मिली है। और इसकी आबादी की बात करें तो ज़्यादातर यहाँ पर देशी लोग जो मूल फिजी निवासी हैं। इसके अलावा आपका इंडो फिजियन, मतलब इसमें 38 परसेंट के आसपास इंडो फिजियन है और फिजियन की बात करें तो 54 परसेंट के आसपास है। इस सबसे मिलाकर यहाँ की टोटल आबादी बनती है। मूल निवासी की बात करें तो फिजियन समुदाय जो मूल रूप से फिजी के निवासी हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, और इंडो फिजियन समुदाय के बीच में संबंध जो है वो अक्सर तनावपूर्ण बने रहते हैं। सो ये सारी बात हो गई किसकी, फिजी की। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं माइक्रोनेशिया की। अब ये जो माइक्रोनेशिया है ये चार मुख्य द्वीप समूह हैं, ये चार मेन ग्रुप ऑफ आइलैंड हैं जो कि छह संप्रभु राष्ट्रों में विभाजित हैं। मतलब हर अलग-अलग जो आइलैंड है उस पर किसी आइलैंड पर किसी कंट्री का अधिकार है, किसी आइलैंड पर किसी कंट्री का अधिकार है। सो इस तरीके से है ये। सो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, कैरोलिन द्वीप समूह की। अब ये जो है कैरोलिन द्वीप समूह ये माइक्रोनेशिया और पलाऊ जो संबद्ध राज्य है उसके बीच में विभाजित है। ठीक है, इसके अलावा ये आप नाम एज इट इज़ याद रखिएगा कि कौन-कौन से द्वीप समूह हैं। एक तो कैरोलिन द्वीप समूह है, गिलबर्ट द्वीप समूह, ये किरिबाती गणराज्य जो है उसका पार्ट है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो ये है आपका मारियाना द्वीप समूह, ये उत्तरी मारियाना द्वीप समूह और गुआम संयुक्त राज्य अमेरिका के अनिगमित क्षेत्रों को इसके अंदर शामिल किया जाता है और इसमें गुआम जो है ये सबसे बड़ा आइलैंड है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो अगला है आपका ये मार्शल आइलैंड। ये जो है आपके मार्शल आइलैंड ये संप्रभु राष्ट्र है, मतलब ये अपना आप में एक कंट्री है और वेक आइलैंड के अधिकार का दावा जो है मार्शल आइलैंड द्वारा अक्सर किया जाता है, लेकिन इसे संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राज्य अमेरिका की जो वायुसेना है इसके द्वारा वास्तविक रूप से नियंत्रित किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट इसमें हम बात करें तो ये है आपका नाउरू। नाउरू ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्री इसलिए क्योंकि ये जो है अक्सर लाइमलाइट में रहता है, तो ये भी इसी के अंदर आता है। ठीक है, किसमें, मेलानेशिया में, सॉरी माइक्रोनेशिया में।
इसके बाद आगे मूव ऑन करते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, पॉलिनेशिया की। अब पॉलिनेशिया, इसमें अगर हम बात करें, एक कंट्री है, इसका नाम क्या है, समाओ। ये एक अपने आप में स्वतंत्र कंट्री है। इसके अलावा अमेरिकन सोआओ की बात करें तो अमेरिकन समोआ या फिर समाओ, ठीक है, ये जो है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका का अनिगमित क्षेत्र समाओ के दक्षिण पूर्व में लोकेटेड है। इसके बाद यहाँ पर कुछ आइलैंड हैं और ये जो आइलैंड है इसमें न्यूजीलैंड के साथ स्वतंत्र सहयोग समन्वय के साथ स्वशासी हैं। मतलब ये अपने आप में खुद, जैसे एक टाइम पर हम भी ब्रिटिश से ये चाहते थे कि हमें स्वशासन दिया जाए, मतलब आपका ऊपर रूल चले लेकिन बाकी जो इंटरनल सारे मैटर्स हैं वो हम खुद देखें, ठीक है, स्वशासन हो हमारा। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो ये है आपका ईस्टर द्वीप। ईस्टर द्वीप ये चिली का प्रांतीय विशेष क्षेत्र है। इसके बाद फ्रेंच पॉलिनेशिया की बात करें तो ये जो फ्रेंच पॉलिनेशिया ये फ्रांसीसी गणराज्य का प्रवासी देश है। इसके बाद हवाई की बात करें तो 1959, 1959 में हवाई अमेरिका के 50वें राज्य के रूप में इसको स्थापित किया गया और अलास्का जो था वो फोर्टी नाइन्थ था, जिसको यूएस से नाइनटीन, सॉरी, 1867 में अमेरिका द्वारा खरीदा गया था। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो ये है आपका टोंगा। टोंगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टोंगा जो है ये फिजी के पूर्व में स्थित एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता इसको मिली हुई है। इसके बाद तुबालू, ये भी कैसा है आपका एक स्वतंत्र राष्ट्र है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं न्यूजीलैंड की। तो न्यूजीलैंड जो है ये पॉलिनेशिया का सबसे सबसे बड़ा देश है, सबसे बड़ी कंट्री है, ये चीज़ याद रखनी है। और इसमें दो मेन आइलैंड हैं, एक आपका उत्तरी आइलैंड और दूसरा है दक्षिणी आइलैंड। इसके अलावा और छोटे-छोटे कई सारे आइलैंड हैं। तीन चौथाई न्यूजीलैंड वासी जो हैं वो उत्तरी द्वीप में रहते हैं। ये वाला पॉइंट ज़रूर याद रखिएगा कि तीन चौथाई जो न्यूजीलैंड में लोग रहने वाले हैं वो उत्तरी आइलैंड पर रहते हैं। दक्षिणी आइलैंड की बात करें तो दक्षिणी आइलैंड वानिकी क्षेत्र, वानिकी हो गया, कृषि हो गया, भेड़ पालन है, डेयरी फार्मिंग है, उन सब के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें कैपिटल की, कि न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है, तो ये है आपका वेलिंगटन, जबकि सबसे बड़ा जो शहरी क्षेत्र है वो ऑकलैंड है, और दोनों के दोनों कहाँ पर हैं आपके, इसका जो नॉर्थ आइलैंड है उसमें है। इसके बाद दक्षिणी द्वीप पर बात करें तो दक्षिणी द्वीप जो है ये आपका दक्षिणी एल्प्स, दक्षिणी एल्प्स प्रमुख, प्रमुख जो आपकी पर्वत श्रृंखला है उसमें लोकेटेड है। सो, आज के इस वाले सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। न्यूजीलैंड के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब ये सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करिएगा। Thank you so much, have a nice day, bye bye.